जय श्री कृष्णा। Katha Kahani Geet चैनल में आपका स्वागत है। anant chaturdashi की कथा विधि। व्रत वाले दिन सूर्योदय से पहले ब्रह्म मुहूर्त में उठकर अपने नित्य कर्म से निवृत्त होते होते ही फिर विद्वान आचार्य को बुलाकर भगवान का एकाग्रचित्त से पूजन करना चाहिए। श्रद्धापूर्वक पंचामृत से स्नान कराकर भगवान को नैवेद्य अर्पण करें तथा समस्त पूजन की सामग्रियों से यथाविधि पूजन करें। बाद में भगवान का प्रसाद बंधु बांधवों तथा कथा श्रवण करने वालों को दे, फिर स्वयं प्रसाद पावे। व्रत के दिन जागरण करना अनिवार्य है। इस व्रत नियम पूर्वक व्रत कथा पूजन करने से पूर्व सुख, आरोग्यता, समृद्धि, वंश, धन्य, धान्य, संतान, वैभव तथा विजय को प्राप्ति होती है। अंत में सायुज्य मोक्ष प्राप्त होता है। anant chaturdashi की कथा। श्री सूत जी बोले, नैमिषारण्य से पूर्व समय में गंगा तट पर महाराज युधिष्ठिर ने जरासंध के वध के लिए राजसूय यज्ञ किया। राजा युधिष्ठिर ने श्री कृष्ण, भीमसेन और अर्जुन के साथ यज्ञशाला में अनेकों प्रकार के रत्नों से सुशोभित मोती के समान कांति वाली इंद्र सभा में सदृश शोभायमान हो रही थी। उसमें यज्ञ के निमित्त सभी राजाओं को बुलाया। उसी समय गांधारी का पुत्र दुर्योधन यज्ञशाला में आया। दुर्योधन वहां सूखे आंगन को जल से भरा देख वस्त्रों को उठाकर धीरे धीरे चला। उसे देख द्रौपदी आदि स्त्रियां हंसी और आगे जल के स्थान पर सूखा समझकर दुर्योधन चलते हुए जल में गिरा। उस समय संपूर्ण तेजस्वी राजा तथा द्रौपदी आदि स्त्रियों ने दुर्योधन का उपहास किया। यह देख दुर्योधन अत्यंत क्रोधित हो उसके मामा के साथ हस्तिनापुर चला गया। उस समय शकुनि ने दुर्योधन की मधुर वचन कहा, हे राजन, आप अपने क्रोध को अपने कार्य के लिए छोड़ दे, क्योंकि जुआ खेलने से आप सारे राज्य को पा सकते हैं। हे राजेंद्र, यज्ञ मंडप में चलने के लिए उठिए। ऐसा ही हो कह कर दुर्योधन यज्ञ मंडप में आगे आए। इतने में सभी राजा यज्ञ समाप्त कर अपने अपने देश को चले गए। इसके पश्चात राजा दुर्योधन ने हस्तिनापुर में आकर युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन आदि पांडुपुत्रों को बुलाकर जुआ खेलना आरंभ किया। कपट से उसके राज्य को स्वयं हड़प लिया और निरपराधी पांडवों को जीत कर वन में भेज दिया। अब पांडव वन वन घूमने लगे। यह समाचार सुनकर भगवान श्री कृष्ण पांडवों को देखने की इच्छा करके उसके पास वन में पहुंचे। श्री सूत जी बोले, हे ऋषियों, वन में रहने पर दुख से दुर्बल पांडव जगदीश्वर कृष्ण को देख उन्हें प्रणाम करने लगे। युधिष्ठिर बोले, हे जगदीश्वर, परिवार सहित मैं बहुत दुखी हूँ। इस दुख का सागर से मुक्ति का उपाय बतलाइए। हे भगवान, किस देवता की पूजा से हम अपना राज्य प्राप्त कर सकते हैं अथवा किस व्रत को करूँ जिससे आपके प्रसाद से मेरा हित हो। कृष्ण बोले, हे युधिष्ठिर, श्री anant bhagwan का पूजन व्रत पुरुषों तथा स्त्रियों को करना चाहिए। सभी मनोरथों को पूर्ण होने के साथ सब पाप नाश हो जाते हैं। तब युधिष्ठिर बोले, हे श्री कृष्ण जी, आपके कहे हुए ये anant bhagwan kon he? क्या शेषनाग है, क्या तक्षक सर्प है, अथवा परमात्मा को अनंत कहते हैं? हे केशव, ये अनंत कौन है?
कृपा कर हमें यथार्थ कहिए। श्री कृष्ण जी बोले, अनंत रूप मेरा ही है। सूर्यादि ग्रह और यह आत्मा जो कहे जाते हैं और पल विपल दिन रात पक्ष मास ऋतु वर्ष युग यह सब काल कहे जाते हैं। जो काल कहे जाते हैं वही अनंत कहा जाता है। मैं वही कृष्ण हूँ जो पृथ्वी का भार उतारने के लिए अवतार धारण किया है और दुष्टों का नाश तथा साधुओं की रक्षा करने को वासुदेव के वंश में उत्पन्न हुआ हूँ। आदि मध्य अंत कृष्ण विष्णु हरि शिव वेंकुट सूर्य चंद्र और सर्वव्यापी ईश्वर तथा सृष्टि का नाश करने वाले विश्व रूप महाकाल इत्यादि रूपों को मैं मैंने अर्जुन के ज्ञान के लिए दिखलाया था। योगियों के ध्यान करने योग्य और संसार रूप अनंत जिसमें चतुर्दश इंद्र है, अष्टावसु बारह अष्टावसु बारह सूर्य एकादश रुद्र और नारद आदि सात ऋषि तथा समुद्र विंध्याचल आदि पर्वत गंगा आदि नदी तथा वृक्ष आदि नक्षत्र एवं दसों दिशा भूमि पाताल भूलोक भूव इत्यादि लोक हैं। हे युधिष्ठिर, यह सब मैं ही हूँ, इसी में कोई संदेह नहीं है। युधिष्ठिर बोले, हे विद्वर, अब आप अनंत व्रत का महात्म्य और विधि कहिए तथा अनंत व्रत का अनुष्ठान करने वाले प्राणी को क्या पुण्य होता है, उनका क्या फल मिलता है, सो कहिए। यह जानना चाहता हूँ पूर्व काल में यह अनंत व्रत किसने किया था और मृत्युलोक में किसने प्रकाशित किया है, यह सब विस्तार से कहिए। तब कृष्ण जी बोले, हे युधिष्ठिर, पहले युग में इस सुमंत नाम का ब्राह्मण था। उसके वरिष्ठ गोत्र के उत्पन्न भृगु की सुंदर कन्या दीक्षा का वेदोक्त विधि से विवाह किया। थोड़ा समय बीतने पर उसके गर्भ से अनंत लक्षणों वाली कन्या उत्पन्न हुई। वह सुशीला शीला नाम वाली कन्या पिता के घर बढ़ने लगी। उसी समय शीला की माता ज्वर के पीड़ित हो पवित्र नदी में जल में गिर कर मर गई। उसके पश्चात सुमंत ने ब्राह्मण की कन्या से जिसका नाम कर्कशा था विधि पूर्वक विवाह किया। दुष्ट स्वभाव कर्कशा नित्य झगड़ा करने वाली थी। उसकी सौतेली शीला नाम की कन्या अपने पिता के घर में भीत पर और खंभा पर तथा दहेली पर चित्रकला में तोरण आदि चतुर थी। तोरण आदि बनाने में चतुर थी। नीले, पीले, सफेद, काले इत्यादि रंगीन चित्र विचित्र के सतीय शंख बारंबार बनाया करती थी। इस प्रकार बहुत काल व्यतीत हुआ और इस प्रकार वह कौमार्य अवस्था वाली शीला पिता के घर में बड़ी हुई। स्त्रियों की युवावस्था चिन्ह से युक्त शीला को देख सुमंत को चिंता की कि यह कन्या मैं किसको दूं और इस विचार में दुखी हुआ। उसी समय वेद के जानने वालों में से श्रेष्ठ और स्त्री की इच्छा करने वाला कांति युक्त मुनियों में श्रेष्ठ कौंडिन्य ऋषि वहां आए और बोले, हे सुमंत, तुम्हारी सुंदर कन्या शीला को मैं वर्ण करना चाहता हूँ। तब सुमंत के शुभ दिन के श्रेष्ठ मुनि एक धर्म पुरुष कौंडिन्य नामक ऋषि के कन्या का विवाह कर दिया। श्री कृष्ण जी बोले, हे युधिष्ठिर, गृहस्थ सूत्र की कही हुई विधि से विवाह किया। उस समय मांगलिक कार्य किए गए और स्त्रियों ने मंगल गान किया। ब्राह्मणों ने स्वरचित वाचन तथा बंदीजनों ने तुम्हारी जय हो घोष किया। यह विवाह कर्म संपन्न होने पर ब्राह्मण ने अपनी पत्नी कर्कशा को सुमंत बोले, हे प्रिय, दामाद को संतोष के लिए कुछ दहेज देना उचित है। ऐसे वचन सुनकर कर्कशा ने क्रुद्ध हो अपने घर में संपूर्ण पदार्थों को एकत्र कर उन्हें पेटी में बंद कर अपने पिता के घर जाने को कहा और भोजन के बचे हुए पदार्थ मार्ग में भोजन के, के लिए रख लिए। सुमंत से बोली कि घर में धनादि कुछ भी नहीं है, जो हो देख लो। हे युधिष्ठिर, ऐसे वचनों को सुन वह महादुखी हुआ। विवाह के पश्चात कौंडिन्य ने अपनी पत्नी शीला को रथ में बिठाकर वहां से धीरे धीरे चले। मार्ग के पुण्य रूपा यमुना नदी को देख उसके किनारे रथ खड़ा कर नित्य कर्म करने को चल दिए। दोपहर को भोजन के समय उसी यमुना तट पर उतर शीला ने लाल वस्त्र पहने हुए बहुत इस, इस, बहुत स्त्रियों को देखा जो अनंत चतुर्थी की भक्ति पूर्वक जनार्दन भगवान को पूजा कर रही थी। उन स्त्रियों के समीप जाकर धीरे से पूछा, हे भार्याओं, कृपा कर आप मुझसे कहो कि आप किसका व्रत कर रही हो, इस व्रत का क्या नाम है? शीलवती सुशीला ने ऐसे वचन सुनकर संपूर्ण स्त्रियां बोली, हे शीला, इसका नाम अनंत व्रत है। इस व्रत में अनंत देव की पूजा की जाती है। यह वचन सुन शीला बोली, मैं भी उत्तम व्रत को करूंगी। और स्त्रियों से पूछा कि इस व्रत का क्या विधान है और उससे क्या दानादि होगा तथा किस देवता की पूजा होती है। उसके यह वचन सुनकर स्त्रियां बोली, हे शीला, अच्छे अन्न का एक सेर मालपुआ बनवावे, जिसमें से आधा भाग ब्राह्मण को दे, आधा भाग आप भोजन करें और कृपणता से त्याग कर शक्ति अनुसार ब्राह्मण को दक्षिणा दे। किसी नदी के किनारे अनंत का पूजन करे, कुशा का शेष नाग बनाकर बांस की टोकरी में स्थापित करे। फिर उस शेष का आह्वान प्राण प्रतिष्ठा करके स्नान करावे और वेदी के चंदन, पुष्प, धूप, दीप और बहुत प्रकार के नैवेद्य, अनेक प्रकार के पकवानों से उनकी पूजा करे। उस शेष के आगे कुमकुम से रंग कर उसके चौदह गांठ लगाकर उस डोरे को पूजन कर पुरुष अपने दाएं हाथ में और स्त्री अपने बाएं हाथ में बांधते हैं। बांधते समय यह मंत्र पढ़े, हे वासुदेव, इस संसार रूपी संसार में डूबते हुए मेरा उद्धार करें। ऐसा श्री अनंत सूत्र है, इसके लिए मेरा नमस्कार है। तदनंतर सूत्र को हाथ में बांध कर अनंत की इस कथा को सुने और संसार रूपी नारायण अनंत का ध्यान करें। हे शीला, इस प्रकार हमने तुमसे इस व्रत का विधान कहा। श्री कृष्ण जी बोले, हे युधिष्ठिर, उस शीला ने स्त्रियों के ऐसे वचन सुनकर अति आनंद को प्राप्त हो हाथ में चौदह ग्रंथि युक्त डोरा बांध कर इस व्रत को किया। मार्ग में अर्थ को भोजन दिया गया था, आधा ब्राह्मण को खिलाया, शेष आप दोनों ने भोजन कर आनंद से पति के साथ बैलगाड़ी में बैठ गई।
बैलगाड़ी में बैठकर घर गई। उस समय से शीला को व्रत का प्रभाव मालूम हुआ। अब अनंत व्रत करने से गो, धन और लक्ष्मी उसका घर परिपूर्ण हो गया। अतिथि के सत्कार से शीला सदा लगी रहती थी और माणिक के स्वर मोतियों के हारों से सुसज्जित हो गई। देवताओं की स्त्रियों के समान धन पुत्रादि से युक्त हो सावित्री के समान पतिव्रत को हो पति का आनंद से रहने लगी। किसी समय उसके पति ने शीला के हाथ में अनंत का डोरा बंधा देखा और पूछा, हे शीला, इस डोरे को तूने मुझे वश में करने के लिए बांधा है। सत्य कह, किसके अर्थ तूने यह डोरा धारण किया है? शीला बोली, हे स्वामी, जिसके प्रसाद से मनुष्य इस लोक में धन धान्यादि संपदाओं को पाते हैं, उसी अनंत के डोरे को मैंने धारण किया है। शीला के ऐसे वचन सुनकर उसके पति कौंडिन्य ऋषि ने लक्ष्मी के मंत्र से अनंत के डोरे को तोड़ डाला और बोला, यह अनंत कौन है? उस मुंड के डोरे को जलती हुई आग में डाल दिया। तब हाय हाय कर दौड़ती हुई शीला ने अनंत सूत्र को अग्नि से निकालकर दूध में डाल दिया। इन कर्मों से फल से कौंडिन्य के सब ऐश्वर्य नष्ट हो गए। चोर उसकी गौ चुरा ले गए, आग से उसका जल घर घर जल गया और जो पदार्थ जिस प्रकार से आया था उसी प्रकार से गया। अपने स्वजनों से कलह और बंधुओं से नित्य प्रति झगड़ा होने लगा। उसी अनंत के डोरे को तोड़ने से घर की दरिद्रता आ गई। भगवान बोले, हे युधिष्ठिर, उससे कोई मनुष्य बोलता भी न था। पीड़ित शरीर से अनंत दुखी होकर वह बोला, हे शीले, मुझे अकस्मात शोक होने का कारण है। मेरा धन नष्ट हो गया है, कोई मुझसे बात नहीं करता है, देह के नित्य प्रति पीड़ा होती है। हे शीले, मुझसे क्या अपराध हुआ है और क्या करने से मेरा कल्याण हो सकता है? पति के ऐसे वचन सुन शीला बोली, हे स्वामी, आपने जो अनंत के डोरे का आपे आक्षेप किया है उसी का पाप यह फल है। हे महाभाग, भविष्य में द्रव्य आदि सब होने पर होंगे, परंतु उसके लिए उपाय करो। शीला के वचन सुन वह अति दुखी हो तप करने के संकल्प ले वन में जा आयु लक्षित करके तप में विचार करने लगा। ऐसे जगदीश्वर अनंत का दर्शन जिसकी प्रशंसा से द्रव्यादि पदार्थ मिलते हैं और उनके हस्तक्षेप से सब पाप नष्ट हो जाते हैं, कहाँ पर मिलेंगे? धनादि पदार्थ होते ही सुख तथा दुख का यह विचार करता हुआ वह निर्जल वन में घूमने लगा। वहाँ उसने फलों के समान वृक्ष देखा, उसने कीड़े पड़ गए थे। यह देख कौंडिन्य ने वृक्ष से पूछा, तूने किसी स्थान पर अनंत देव को देखा है? हे सज्जन, देखा हो तो मुझे बताओ, क्योंकि उन्हें न देखने से मेरे चित्त में बड़ा दुख हो रहा है। यह सुन वृक्ष ने कहा, हे कौंडिन्य, मैंने अनंत को नहीं देखा है। ऐसे उत्तर को सुनकर कौंडिन्य ऋषि महादुखी होकर आगे चले। श्री कृष्ण जी बोले, हे युधिष्ठिर, अनंत के दर्शन की लालसा करते हुए ऋषि ने वन में इधर उधर घूमती हुई बछड़ों सहित गौ को देखकर उससे गाय से पूछा, हे तूने तूने अनंत को देखा हो तो बता। यह सुन गाय ने कहा, हे द्विज, मैं अनंत को नहीं जानती हूँ। आगे चल कर एक बैल जो को देखा, ऋषि ने उससे भी पूछा, हे गोस्वामी, तूने अनंत को देखा है?
बेल बोला, मैंने अनंत को नहीं देखा है। जब कौंडिन्य ऋषि ने आगे चलकर दो पुष्पकर्णियों को देखा, जिसने कल्लोल के परस्पर लहरें मिल रही थी और कमल कुमुदिनी बहुत प्रकार के शोभा दे रही थी तथा भ्रमण हंस चकवा तथा सारस बगुला जाति के पक्षी क्रीड़ा कर रहे थे। उस कौंडिन्य ने पुष्पकर्णियों से पूछा, तुम दोनों ने अनंत को देखा है? यह सुन पुष्पकर्णियों ने उत्तर दिया, हे द्विज, हमने अनंत को नहीं देखा है। आगे चले उसके गदा तथा हाथी को देखकर उससे पूछा कि अनंत को देखा है? उसने भी संतोषजनक उत्तर न मिलने पर उसकी आशा नष्ट हो जाने पर वन में बैठ गया। हे युधिष्ठिर, कौंडिन्य जीवन की आशा छोड़कर विह्वल हो बहुत गर्म सांस छोड़ता हुआ पृथ्वी पर गिर पड़ा। थोड़े समय में सावधान होने पर हे अनंत ऐसा कहते हुए कौंडिन्य ने उठकर संकल्प किया और प्राणों को छोड़ दूंगा। हे युधिष्ठिर, तब वृक्ष पर मरने के लिए फांसी डाली तो तभी अनंत का प्रत्यक्ष होकर आ गए। ब्राह्मण का रूप धारण किए अनंत ने कहा, हे द्विज, इधर आओ, और उसका दाहिने हाथ पकड़कर पर्वत की गुफा में ले गए। वहां सुंदर स्त्री पुरुषों ने युक्त उस ऋषि को अपनी पुरी को दिखाया। वहां पर एक दिव्य सिंहासन पर बैठकर शंख, चक्र, गदा, पद्म और गरुड़ सहित विश्व रूप अपनी विभूतियों को भेदों में अधिक तेज से कौस्तुभी मणि सहित वनमाला डाल धारण किए हुए थे। उन देवताओं के देव जो किसी से न पराजित होने वाले थे, उन विश्व रूप को कौंडिन्य ऋषि देख कर उसकी स्तुति करने लगे। हे पुंडरीकाक्ष, मैं पापी हूँ, पाप कर्म करने वाला पा, पापात्मा हूँ, मैं पाप से अनंत हूँ और पाप से उत्पन्न हूँ। आप मेरी रक्षा करें और मैं पापों को हरे। हे जगदीश, आज मेरा जीवन तथा जन्म दोनों धन्य है। तुम्हारे चरण कमलों को मेरा मस्तक भ्रमण भ्रमर से समान स्पर्श कर रहा है। कौंडिन्य ऋषि के वचन सुनकर अनंत देव मधुर वाणी से बोले, हे कौंडिन्य, तुम निर्भर होकर अपने मन की बात मुझसे कहो। तब कौंडिन्य बोले, मैंने अपनी संपत्ति के घमंड में आकर अनंत का डोरा तोड़कर उसकी निंदा की, जिससे मेरी सब संपदा नष्ट हो गई है। स्वजनों का नित्य झगड़ा होता है और मुझसे कोई बात भी नहीं करता है। महादुखी होकर तुम्हारे दर्शनों के लिए आया हूँ। anant bhagwan की कृपा से दयापूर्वक आपसे मुझे दर्शन दी है। मैं जो पाप किया है, कृपया उसकी शांति का उपाय मुझे बतलाइए। श्री कृष्ण जी बोले, हे युधिष्ठिर, भक्ति से संतुष्ट होकर अनंत देव क्या न देवे। anant bhagwan बोले, हे कौंडिन्य, विलंब मत कर, अपने घर जा और चतुर्दशी व्रत कर, भक्तिपूर्वक अनंत व्रत कर। तू सब पापों से छूट कर सिद्धि को प्राप्त करेगा। तेरे पुत्र पौत्र होंगे तथा और सुखों का उपभोग करेगा। अंत समय में मेरा स्मरण होगा और पीछे निसंदेह अमर पद को प्राप्त होगा।
संपूर्ण लोगों का उपचार के लिए मैं तुमको और भी वर देता हूँ। संपूर्ण विधि से इस व्रत को कथा पढ़ने वाला और शिला के समान इस अनंत का व्रत करने वाला इस व्रत के प्रभाव से जल्दी ही सब पापों से छूट कर परम गति को प्राप्त करेगा। हे कौंडिन्य, तू जिस मार्ग से यहाँ आया है उसी मार्ग से अपने घर चला गा। जब कौंडिन्य बोला, हे स्वामी, मैंने वन में घूमते हुए एक आश्चर्य देखा है, आप आपसे पूछता हूँ, कृपा कर आप उत्तर दीजिए। वन वह आम का वृक्ष, गो, बेल, कमल आदि जो शोभायमान पुष्प करनी, गधा और हाथी है देव, वह सब कौन है? आप इन सूत्रों का वृत्तांत मुझसे कहे। तब अनंत जी बोले, हे कौंडिन्य जी, आम का वृक्ष पूर्व जन्म का विद्वान ब्राह्मण है और विद्यार्थियों को विद्या दान न देने के कारण वृक्ष हुआ है। वह गो पृथ्वी है, उसके पूर्व जन्म के बीज को चुराए हैं और वह बेल है जो धर्म है। धर्म और अधर्म के कारण वे दोनों पुष्प कन्या हुई है। वे पूर्ण जन्म में कोई ब्राह्मण जाति की दोनों भगिनी थी जो धर्म करती थी पर परस्पर कहती थी और उन्होंने ब्राह्मणों को, अतिथि को, दुर्बल को कुछ भी भोजन आदि पदार्थ नहीं दिया था, याचकों को भिक्षा भी नहीं दिया था। उस पाप कर्म से परस्पर लहरी और जल एकत्र होता है। वह गधा क्रोध है, वह हाथी मंद है और वृक्ष ब्राह्मण है। मैं अनंत हूँ और वह कंदरा संसार है। इस तरह कह कर अनंत जी अंतर्ज्ञान हो गए। यह चरित्र कौंडिन्य स्वप्न समान देख कर अपने घर आए। श्री कृष्ण बोले, हे युधिष्ठिर, कौंडिन्य ऋषि ने चतुर्दशी व्रत अनंत व्रत किया। अनंत के कहे अनुसार सुख भोग कर अंत में अनंत का स्मरण कर अनंत पूर्ण हो गया। हे युधिष्ठिर, इसी प्रकार तुम भी कथा सुनो और चतुर्दश व्रत अनंत व्रत करो। जैसे कौंडिन्य ने अनंत देव के कहे अनुसार फल प्राप्त किया, वैसे ही तुम भी संपूर्ण संपूर्ण मनोरथों को प्राप्त करेगा। आख्यान सहित व्रत करने से एक ही वर्ष में मनोरथ पूर्ण होकर फल प्राप्त होता है। हे युधिष्ठिर, यह व्रत मैंने आपको सुना है। इस व्रत के करने से मनुष्य सब पापों से छूट जाता है, इसके संशय नहीं है। जो कथा सुनते हैं वे पापों से छूट कर अनंत लोक को प्राप्त होते हैं। हे कुरुकुलोद्भव, जो कोई शुद्ध चित्त वाले मनुष्य इस संसार के सागर को सुखपूर्वक विहार करता चाहते हैं, वे त्रिभुवन के स्वामी anant bhagwan की पूजा करके दाहिने हाथ में सुंदर अनंत देव चतुर्दशी ग्रंथि वाला डोरा बांधते हैं। जय अनंत चतुर्थी।